Hello my dear friends, welcome back to our channel only Veg Rasoi. I hope you all are well. तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ दही जमाने का तरीका लेकर आई हूँ। वैसे तो दही जमाना बहुत ज़्यादा आसान होता है। गर्मियों में अगर हम दही जमाते हैं तो वो काफ़ी आसानी से जम जाती है बिना किसी दिक्कत के। बट अगर हम सर्दियों की बात करें तो अक्सर हमारी जो दही है वो अच्छी तरह से जमती नहीं है, या तो वो गाढ़ी नहीं होती है और भी कई सारी प्रॉब्लम्स हमें आती हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही आसान और बिल्कुल परफेक्ट तरीका लेकर आई हूँ, जिससे अगर आप दही जमाएंगे तो आपकी दही बिल्कुल परफेक्ट गाढ़ी बनकर तैयार होगी। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखें और अगर आज का वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले दूध लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये मैंने गाय का दूध लिया हुआ है, आप चाहें तो पैकेट वाले दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो मैंने ये एक लीटर दूध लिया हुआ है। तो ये मैंने पहले ही बॉईल करके रखा हुआ था और अब मैं इसे दही जमाने जा रही हूँ। तो हमें सबसे पहले दूध को थोड़ा गर्म करना है, क्योंकि मेरा पहले से बॉईल किया हुआ है तो मैं इसे ज़्यादा गर्म नहीं करूँगी, हमें इसे बस हल्का सा गर्म करना है। बट अगर आप तुरंत दूध ले रहे हैं और उससे अगर आप दही जमाने वाले हैं तो आप उसे पहले बॉईल कर लें और इसके बाद आप उसे थोड़ा सा ठंडा कर लें, इसके बाद आप उससे दही जमाएं। फ्रेंड्स यहाँ पर आप एक ख़ास बात का ध्यान रखें कि आप जिस दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं दही को जमाने के लिए, वो दूध आपका गाढ़ा होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका दूध पतला रहेगा तो जो दही बनेगी वो भी हमारी पतली बनकर तैयार होगी, गाढ़ी नहीं बनेगी और अच्छे से जमेगी नहीं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले दूध को थोड़ा सा गर्म कर ले रही हूँ। इस बात का ध्यान रखिए कि हमें दूध को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस इसे हल्का सा ही गर्म करना है। तो मैंने कर लिया है दूध को गर्म और दही को जमाने के लिए मैंने यहाँ पे ये एक कैसरोल हॉट पॉट लिया हुआ है। इसे यूज़ करने से क्या होगा कि जो हमारी दही है वो काफ़ी आसानी से जम जाएगी। बट फ्रेंड आप किसी नॉर्मल बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट उससे दही जमाने में आपको किस बात का ध्यान रखना है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले इसमें थोड़ा सा दही ऐड कर दिया है। ये मैंने मार्केट से जामन मंगवाया हुआ है, तो वो मैंने इसमें दो से तीन चम्मच ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छी तरीके से मिला देंगे पहले थोड़ा सा, ताकि जब हम इसमें दूध को ऐड करें तो अच्छे से वो इसमें मिक्स हो जाए। तो मैंने इसे मिला दिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दूध। दूध को डाल देने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मेरा थोड़ा सा जामन बच गया था तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से मिला करके और अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे। फ्रेंड्स हमें इसे अब किसी भी गर्म कपड़े से ढकने तक की भी ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही आपका आराम से दही बनकर तैयार हो जाएगा। बस आपको इसे आठ से नौ घंटे के लिए इसी तरीके से रहने देना है, या फिर अगर आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। अब आती है कि अगर आप नॉर्मल बर्तन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको किस बात का ध्यान रखना है। फ्रेंड्स अगर आप नॉर्मल किसी बर्तन का यूज़ कर रहे हैं दही को जमाने के लिए तो इसमें आपको किसी गर्म कपड़े से उसे अच्छी तरीके से ढकना होगा।
चाहे आप कोई कंबल ले लें या फिर आप कोई शॉल भी ले सकते हैं, कोई भी ऐसा कपड़ा जिससे आप उसे अच्छी तरीके से ढक दें और इसे भी आप आठ से नौ घंटे के लिए रहने दें तो आपका दही बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो हम इसे साइड कर देते हैं और जब दही बन जाएगा इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो कुल आठ से नौ घंटे हो चुके हैं और अब फाइनली जो हमारा दही है वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट हमारा दही बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अगर थिकनेस की बात की जाए तो बिल्कुल परफेक्ट गाढ़ा बनकर तैयार हुआ है। आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो और ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, मैंने आज आपके साथ अपना तरीका शेयर किया है। आप किस तरीके से दही जमाते हैं, अगर आप कोई अपना तरीका मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलती हूँ आपसे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video. Stay happy, stay healthy and stay connected.